धुरूम वर्ण नाम के मेरे विनायक जो जिनके शरीर से भक्तों के ताप मिटाने के लिए अगनी देची तेज निकलता रहता है जिनके शरीर से धुए की भाती अगनी प्रगट होती रहती है हम तो उनको पहचानते हैं जो दुनिया के ताप मिटाने के लिए प्रगटा है उनके शरीर से अगनी धुआ तेज पुंज प्रगट हुआ है वो धुरुम वर्ण विनायक साधर्ण उसका केवल नाम उच्चारण करकर भी अगर विराजित किया जाए वो आया स्विकार करे जाओ तस आप अभी तक बिठा लेते थे सिद्धी विनायक आओ मयूरेश्वर आओ भगवान को बल्लेश्वर पधारो आपने बुलाए आया वो बेठा वो ऐसा नहीं की नहीं बेठा पर हमें समय का भान नहीं हो पाया हम किस समय पर भगवान को रिजाए परमातमा को रिजाने क कोई समय होता है भगवान को तो जब तुमारी मर्जी पढ़ जाए जब तुमारा दिल कर जाए तब मेरे भगवान को रिजाने का प्रयास करो वो तुमारे करीब में आकर भीड़ जाएगा जब तुमारा मन पढ़ जब तुमारी मर्जी पढ़े सिद्धी विनायक का मतलब क्या हो था उस असली मतलब को समझ रहा है सिद्धी विनायक का मतलब क्या है सिद्धी विनायक क्या होता है केवल नाम से सिद्धी विनायक हो गए या उनके पास में सिद्धी थी बुद्धी थी, रिद्धी थी ये सब सिद्धी विनायक के लक्षण है या गणेजी के हाथ में लड्डू रखा तो सिद्धी विनायक है कमल कुश्प पकड़ है तो सिद्धी विनायक है मस्तक पर मुकुड रखा है तो सिद्धी विनायक है या मुंबई में बेठे तो सिद्धी विनायक है आगरा में बेट है तो सिद्धी विनायक है वो सिद्धी विनायक का मतलब क्या होता है उस मतलब को समझेए सिद्धी विनायक का मतलब क्या होता है सिद्धी विनायक मंदिर की सीड़ी पर जब चड़ो अंदर प्रवेश करो फालतू की बात बंद हो जाना चाहिए तुम्हें गनेजी के सामने सिद्धी बिनायक के सामने जाकर ये भी नहीं कहना कि साम मेरा ये काम कर दो सिद्धी बिनायक के सामने जाकर ये नहीं कहना कि मेरा ये काम कर दो सिद्धी बिनायक के सीड़ी पर चड़ो अंदर मंदिर में प्रविश करो तुम जो सोचते जाओगे बस सोचते सोचते तुमने दो लड़ू बाबा को समर्पित कर दिये बिनाया को समझ लो तुमारा काम जो मांगा वो मिल गए दो लड़ू में पूर्ती है सिजी दिवाली आती है तो सबसे पहला काम कौन सा होता है बोलो जल्दी से जम के बोलो सफाई दिवाली आती है तो सबसे पहला काम कौन सा होता है घर की सफाई अब कोई पूछे कि घर की सफाई क्यों करी जाती है होली आती है तो कभी सफाई नहीं होती धसे राता है तो नहीं होती है कोई विशेश फंक्षन होता है तो घर की सफाई नहीं होती है पर दिवाली आती है तो घर की सफाई क्यों किसलिए श्यों महा कुरान की कथा करती है जब लच्मी घर में आये उससे पहले घर की सफाई कर लेना चाहिए उसका कारण ये है कि साफ सफाई वाले घर के अंदर लच्छमी टिकती है और बहुत दिनों तक रहती है घर की सफाई कर लेना चाहिए अब कितनी सुंदर बात हमारे सास्त्रों में, हमारे वेदों में, हमारे पुराणों में कहा गया कि दिपावली आई, लच्छमी जी आई, तो घर की सबसे पहला काम घर में करा गया घर की सफाई आप से भी निवेदन है, आपके घर में, जब लच्छमी बढ़ने लगे, दिवाली से मतलब नहीं है दिपावली से मतलब नहीं है सफाई का जब तुम्हारे घर में संपदा बढ़ने लगे, तुम्हारा वेपार चलने लगे, तुम्हारी दुकान चलने लगे, तुम्हारी नोकरी अच्छी तरक्की की हो जाए, तुम्हारा पेकेज बढ़ जाए, खूब तुम कमाने लगो, तो निवेदन है, जब लच्छमी तुम् मन की भी सफाई प्रती दिन करते रहना जिससे इसमें अहंकार ना जम जा इसमें अभीमान ना जा इसके अंदर अहंकार प्रगट ना हो जा जब आप अपने दिल की सफाई करकर रखोगे अभी मत्ता में नहीं फूलोगे अहंकार में नहीं फूलोगे अहंकार में अधिक नहीं बढ़ता होगे तो ये निश्चित है तुमारे यहां लच्चमी टिकेगी जिसका घर साफ हो जाता है सफाई हो जाती है उसकी यहां लच्चमी थोड़ी टिकती है रुकती है रहती है आपके भीतर से अहंकार गया, काम गया, लोब गया, वासना गयी, तरशना गयी, अहंकार गया तो लच्मी तुमारे घर में टिकेगी और अगर तुम थोड़े बोध भी अहंकार में फूल गये मेरा पैसा, मेरी दोलर, मेरी गाड़ी, मेरा बंगला, मेरा बेभव, मेरी सत्ता vam तुम मुझे जानते नहीं हो, तुम मुझे पहचानते नहीं हो जब तुम अहंकार में फूलने लगोगे तो लच्मी फिर टिकती नहीं, फिर लच्मी चली जाती है इसलिए दिपावली के पहले का सबसे पहला काम है सफाई करना सफाई का मतलब यह नहीं है कि घर की सफाई करना सफाई का मतलब है अपने दिल की सफाई करना अपने मन की सफाई करना इसके अंदर हंकार ना रे जाए इसके अंदर काम आ सकती तृष्णा ना रे जाए अभी मत्ता से दूर हो जाओ शुमाहापुराण की एक बात अपनी जिन्दगी में बहुत अच्छे से उतार कर रखिये जो आपके जिन्दगी में आपके भी जीवन में और हमारे भी जीवन में कामाती है कभी बहूत बड़े कभी बहूत बड़े विद्वान मत बनना और बहूत बड़े ज्यानी मत बनना ज़्यादा विद्वान बन जाते हैं, ज़्यादा ग्यानी बन जाते हैं तो वो भरा हुआ जो मटका है ना वो जलकता है अंदर अगर पात्र के अंदर दूद भरा हुआ है पात्र के अंदर बरतन के अंदर अगर पानी भरा हुआ है तो अलग से हम पानी डालेंगे तो उसमें भराएगा नहीं, बाहर जलग जाएगा उसमें दूद भराएगा नहीं, जलग जाएगा उसमें तेल भराएगा नहीं, तेल जलग जाएगा अगर वो पात्र खाली है पात्र अगर खाली है तो उसमें जो भरोगे वो भरता चले जाएगा तो बहुत विद्वान नहीं बनना बहुत ग्यानवन नहीं बनना कि मुझे सब आता है सब कथा मालू में मेरे को मेरे को मत सुनाओ तुम मुझे मत बताओ कई-कई बच्चे कह देते हैं कई-कई बउए कह देते हैं अपनी सास से मम्मी मुझे कुछ बताने की जरूत नहीं है मैं कोई तुमारे जैसी अनपड़ नहीं हूँ बहुत पड़ी लिख्य हूँ मुझे बहुत ग्यान है कई बार बेटे कह देते हैं पापा तुम तुमारे लेवल से दुकान चलाते हो गये मुझे मेरे लेवल से चलाना है मैं सुन नहीं सकता मुझे सब पता है मुझे सब ग्यान है थोड़ा सा पढ़ लेने से थोड़ा सा विद्याध्यन कर लेने से बहुत ग्यानी मत बनना निवेदन है बहुत ग्यानी नहीं चार इंजीनियर एक आड़ा तेड़ा पाइप उस आड़े तेड़े पाइप में चार इंजीनियर एक तार को डाल रहे थे और वो इंजीनियर से तार अंदर नहीं गया एक किसान, उन्हें इंजीनियर को देखकर दुखी हो गया, उसने कर तुमें देख रहा हूं, चार दिद से तुम तार कोर्स के अंदर डाल रहे वाड़ा तेड़ा पाइप है, इसमें जानी रहा, मैं डाल सकता हूं, चारों इंजीनियरों ने विचार कर रहा, बताओ कैसा किसान, गाउं मेरेने वाला, अकल तेर में नहीं, हम चार चार बड़े-बड़े इंजीनियर, हमारी विद्वत्ता को तु क्या जानेगा, क्या तु इस तार को अंदर डाल सकता है, हां डाल दूंगा, एक इंजीनियर का दे दो इसको, उसने कहा, अब भी आया, घर गया, घ कभी-कभी, बहूत बिद्वत्ता का अभीमान, हमको दुगो देता है, रावन में और हनमान जी में, एक बहूत बड़ा अंतर था, रावन कौन था, आज भी लोग कहते हैं, रावन बहुत बिद्वान था, बोलो सहिय की गलत है, अर्जम के तो बोलो, रावन के लिए जो भ बोलेगा कि हनमान जी विद्वान थे, हनमान जी के लिए लोग कहते हैं, विद्ध्यावान गुनि अति चातुर, क्या बोलते हैं, बोलो जम के बोलो जरा, विद्ध्यावान गुनि अति चातुर, हनमान जी को विद्वान नहीं कहा, हनमान जी को विद्ध्यावान कहा, वि जगत में डोंडी पीटता रहता है, मुझे सवाता है, मुझे सम्मालूम है, मुझे सब अकल है, तुम लोग नहीं जान सकते हैं, हम लंकेस हैं, हम लंकेस हैं, यह विद्वत्ता, और विद्ध्यावान क्या होता है, जब लंका में भी प्रविश करता है, तो मसक समान रूप कर प्रविष क्र जाता में जो विद्वान में और विध्यावान एंतर है कि इस जुकना पसंद नहीं करता रिद्वान छोटा बलशान नहीं करता और विद्यावान बहुत छोटा होकर अपना काम निकाल कर आगे बढ़ता चले जाता है वो विद्यावान होता है यह महापुरान की कथा करती है बहुत ज्ञानी नहीं बनना हमको बहुत विद्वान नहीं बनना हमको आपको कितना आता है ये आप अपने अंदर रखिए आप कितने चतुर है ये चतुरता आपके अंदर रखिए आप कितने विद्वान है ये विद्वत्ता आपके अंदर रखिए जब संकर जी के मंदिर में एक लोटा जल चड़ाने के लिए जाओ तब अपनी विद्वत्ता कभी मत दिखाना कोई जल चड़ा रहा है आडा तेडा चड़ा रहा है संकर जी को जल चड़ाते समय तुम्हें नहीं कहना है कि जल ऐसे चड़ाओ तुम जब वो जल चड़ा कर मंदिर के बाहर चले जाए और आप भी मंदिर के बाहर हो जाओ तब कहो कि तुम गलत तरीके से जल चड़ा रहे थे जल चड़ाने का तरीका ये है बेल पत्री चड़ाने का तरीका ये है पर भोले नात के सामने अपनी विद्वत्ता नहीं दिखाना अपना बिद्वान पद मत दिखाना भगवान के सामने ये मत दिखाना कि मुझे बहुत कुछ आता है और इसको कुछ नहीं आता भगवान के सामने तुम ये कभी मत दिखाना कि मुझे सब कुछ आता है इसको कुछ नहीं आता जितने छोटे बन जाओगे मेरे भोले बाबा के आगे जितने नरम बन जाओगे मेरे शंकरजी के सामने जितने छोटे बन जाओगे उतनी जोली भर कर अपने गज़ पर ले कर जाओगे जितने छोटे बन सकते हो उतने बन जाओ जितने नमर बन सकते हो उतने बन जाओ वह ब्राह्मन की बेटी बालक ने आकर उससे लड़ू मंगा पर उसने नहीं दिया अब उसकी नम्रता देखिए उस बेटी की विद्ध्या देखिए मैं तुमको लड़ू नहीं दूँगी क्योंकि तुम गणेश नहीं हो अगर तुम गणेश होते तो तुमारी स्फूंड होती अगर तुम गणेश होते तो तुमारे बड़े बड़े कान होते अगर तुम गणेश होते तो तुमारी तोंद निखली हुई होती आगर तुम गणेश होते तो तुमारा गच का मुख होता पर तुमारा तुम मनुष्य का मुख है तुम तुम आनों का मुख लेकर बेठे ओ तुम गणेश नहीं गणेजी ने कहा मैं तुझे क्या सबूत दू कि मैं गणेश हूँ सबूत क्या दिया जाए कि मैं गणेश हूँ यह अनभिज्यता है हमारी एक छोटा सा लड़का पापा की साधी की एल्वम देख रहा था किसकी शादी की जम के बोलो जरा पापा की शादी की एलवम देख रहा है और पापा की शादी की एलवम देखते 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 एलवम जब वो देखना प्रारम करा देखता गया देखता गया देखता गया पर वो एलवम को देखते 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 आखरी में खोब जोड जोड से रोने लगा तो मम्मी ने पूछा क्यों रो रहा है इसमें मेरा फोटो नहीं है मा उसको समझाए कि तू पेदा ही नहीं हुआ था रहे इस फोटो में कहां से तू हो गया इसे संसार के कई लोग है जो रामायन पढ़ते हैं पर रामायन पर विश्वास नहीं करते है महाभारत पढ़ते हैं पर महाभारत पर विश्वास नहीं करते है शिव पुरान सुनते हैं पर शिव पुरान पर विश्वास नहीं करते है जो शंकर पर राम पर कृष्ण पर हमारे वेदों पर हमारी पुराणों पर हमारी सास्त्रों पर जो विश्वास नहीं करता समझ लेना कि वो पापा की एलवं देखकर जित कर रहा है कि मैं कहां हूं इस पर कि उसको यह नहीं मालूम कि क्या सास्त्र क्या वेत क्या पुरान कि आप लोग अगर रोज रोज मंदिर अब लोग समझदार हो गए तो आप लोग किसी के सुनते नहीं हो नहीं तो पहले जब सुरू सुरू में आपने शुमाह पुरान की कथा सुनना चालू करी होगी और मंदिर जाना चालू करा होगा तो बहुत सारे लोग तुमको अकल देने वाले मिले होंगे क्यों जाती हो, क्यों चक्कर में पड़ी हो वास योर वाला माराज के, क्यों मंदिर जाती हो, क्या होगा बिल पत्र चड़ाने से, क्या होगा फुलेरे का दर्शन करने से, क्या होगा धतूरा चड़ाने से, क्या होगा ब्रक्ष की पत्ति शिव का शंगार करने से, पहले दो तरह के अतिती होते हैं दो तरह के महमान होते हैं एक महमान वो होता है जो मन देखकर आता है और दूसरा महमान वो होता है जो तुम्हारा मकान देखकर आता है अब लिखा यातिती देवो भव कौन से अतिती के लिखा जिसने तुमारा घर नहीं देखा जिसने तुमारा मकान नहीं देखा जिसने तुमारे घर में पुरन पोली नहीं देखी जिसने तुमारे घर में कुछ नहीं देखा केवल देखा तो मेरी मोसी का मन बहुत अच्छा है मेरा भाव बहुत अच्छा मेरे मामा बहुत अच्छे हैं, मेरी भावी बहुत अच्छे हैं, मेरे काका बहुत अच्छे हैं, जो मन देखकर तुमारे घर में महमान आता है, वो महमान के लिए लिखा होता है अतिती देवो भव, और तुमारी सत्ता बड़ी, तुमारा वेभव बड़ा, तुमारा बंगल याद जाए तो यह आतीथी देवभव नहीं है इसको आतीथी देवभव नहीं कहेंगे इसको धन देवभव कहेंगे कि यह केवल पैसा देखकर या इसको कहेंगे दिखावा देवभव वस केवल धन देखकर गाड़ी बंगला देखकर रिस्तेदारी बन गई बहुत लोग आ तो बहुत सारे महमाना चालू हो गए बहुत सारों से पहचान हो गई पर जब कुछ भी नहीं था केवली यह मन था तब कोई आता था तो समझ लेना कि वो सही अती थी था जो तुमारे दिल से आता था दिल के लिए अधन से उसको कोई प्रीती ही नहीं थी आज के जमाने में मेहमान आये तो उसके लिए अलग से कमरा देना पड़ता है पहले जो मेहमान मन के लिए आता था नीचे जमीन पर गद्दे डल जाते थे गादी डल जाती थे लाइन से साब सो जाओ भोजन बन जाता था पहले मेहमान आते थे रसोई घर में खड़े रहकर साथ में भोजन बनवाते थे आज के मेहमान तो टेविल पर भावी ले आओ क्या बनाया है इडली सावर भावी बहुत अच्छा बनाया तो मन ऐसा होता है इत्ती चरी एक बार आके काम तो करी किती खाई थोड़ा सा तो काम कर रहा है बहुत अच्छा बनाया यह जो मेहमान है जो केवल टेविल पर बेटकर सामने बेटकर खाकर चले जाते हैं रसोई घर में जात कर भी नहीं आते हैं कि एक बहु काम कर रही है एक सास काम कर रही है, एक बुजुर्ग का काम कर रहा है, चलो मैं आई हूँ, महमान बन कर आई हूँ, महमान का मतलब क्या होता है, जो मन में निवास करें, और मन में निवास करने वाला, तो रसोई घर में आकर, ला बेटा, मैं काम कर देती हूँ, सबजी में काट देती पहले के महमान होते थे जो आते थे तो सिध위 यकाम में लग जाते थे आज के महमान तो इतफ़ी डेंटिंग पेंटिंग करके आते रहा इत्ती इनको तो हसने की भी फूर सत नहीं रहती ज्यादा हस दे तो दांत में लिपिष्टिक चिपख जाए तो हज भी नहीं से, अब इन मेहमान से क्या आफा हो, अब के रहा अतीती देव भावव, तो जहां कहीं भी लिखा अतीती देव भावव, तो समझ लेना, ये मन वाले के लिए लिखा है, मकान वालों के लिए לא झाए, जो मकान देखकर आते हैं वो महमान नहीं हो सकते हैं जो मन देखकर आया वो महमान है वो हमारे लिए आती थी परमातमा के तुल्ले हैं देव के तुल्ले हैं महारा जो कहा बेटी ने कहा कि मुझे गणेश जी को मैं लड़ू दूँगी पर तुझे नहीं दूँगी मैं तुझे नहीं दूँगी पहचान क्या तेरी बड़े कान नहीं है गजमुख नहीं है सूंड नहीं है तौंद नहीं है तो परचान क्या तेरी मैं तुझे को लड़ू नहीं दूँगी आखरी में बालक वहां से ओजल हो गया पूरा रात्री बेटी अकेली उस जंगल में रही और गणेश जी जब पहुचे तो शिव जी ने पूछा क्या तू उस बेटी के हाथ का लड़ू खाकर आया नहीं उसने मुझे दिया उसने मुझे नहीं दिया शंकर का जो भक्त होता है शिव का जो भक्त होता है भगवान का जो भक्त होता है इतनी जल्दी डोलता नहीं है उसको पूर्ण भरोसा चाहिए विश्वास देड़ता उसके भीतर होना चाहिए विश्वास पूर्ण हो यहां कोई ऐसे एक पत्राया है मेरा नम स्वत्नजा अमोल कुसकर है मैं पूर्ण लोह गाउं से हूँ कहीं बेठी हो तहाद हिला सकती है अगर कहीं बेठी हो तहाद हिला सकती है मैं पूर्ण लोह गाउं से हूँ गुर्देव शादी के कई साल हुए संतान का सुक नहीं हो पा रहा था बच्चा अगर ठेरता था तो वो बापिस गिर जाता था संतान का सुक नहीं हुआ तब हमने डॉक्टर को दिखाया तो डॉक्टर ने कहा कि तुम्हारे गरभाशय में गाठ है उस गाठ के कारण तुम्हें संतान का सुक नहीं होगा कई बेठी हो ताह थेला सकती है आप ही है बच्चा आया है साथ में गोदी मिले लो उसको डॉक्टर ने कहा तुम्हारे शरीर में गाठ है गरभाशय में बच्चे का जन्म नहीं होगा और संतान का सुक कभी नहीं होगा जब तक गर्भाशाई की गाट का अप्रिशन नहीं हो जाता संतान का सुक नहीं होगा बड़े टेंशन में हो गए समय आया मेरी सास ने कहा कि तुम शुपुरान सुनो बाबा सब अच्छा करेगा और मेरा गर्भ भी ठेरा गुरुदेव शरीर में काट भी रही बेटे को जनम दिया मैं उसको लेकर कथा बंडप में आया है बाबा की कृपा उसको थोड़ा सा उंचा कर दो बालक को थोड़ा सा गोदी में उंचा कर दो शरी शिवाए नमस्तू भ्यम रख लीजिए बेटिए सादूबाद बधाई यह शिवक्रपा ही आपने एक लाइन बढ़ी अच्छी लिखिए लुटा दिया भंडार काशी वाले ने कर दिया माला माल काशी वाले शिवतत्त्व की प्रापति बेटो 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 शिवतत करा और शिव महापुरान की कथा को टीवी पर सुना टीवी पर सुनकर विश्वास करकर फिर गर्वधारन हुआ तो यह भरोसा हो गया कि अब देगा तो मेरा महादेव देगा दूसरा कोई नहीं देशा यह विश्वास द्रड़ी हो गया पक्का हो गया और विश्वास ही तो तड़ी करना है भरोसा ही तो पक्का करना है हमारा विश्वास ही पक्का नहीं हो हमारा भरोसा ही पक्का नहीं हो तो हम कैसे बगमत्पत को प्राप्त कर सकते हैं यहां कई लोग आए होंगे, उनका विश्वास पत्का होना चाहिए, मैं कथा सुनने गई हूँ, मैंने साथ दिन की शुमहा पुरान की कथा श्त विनायक, शुमहा पुरान की कथा पूने नगर में संग भी में सुनी है, शंकर भाव उस कथा को कराए है, मैंने सुना उस कथा को और मेरा विश्वास करता है. अगनी कथा कहीं पर भी हो गी तो मेरा बत्त पो जरूरबोर जरूर पहुचेगा यह शची तै मिस involving Simon वल्रोतर पहुचता ऑल होगा तो परमातमा मिलेगा ऑने वाह राइगा तो कर दिया लड़की ने में तुम्हें लड़ू ने मां गणेजी के रहे भवान शिव जी से उसने मुझे नहीं दिया अब गणेजी को गुस्ता आया गणेजी ने कापिता जी से बासी रोटी का लड़ू है और नातक कित्ता कर रही है संकर भगवान ने पार्वती जी को इसारा कर दी आज इसको एक भी लड़ू मत देना आज गणेजी को लड़ू नहीं मिलना मा के पास में श्री गणेजी महराज पहुच कर करते है मा भूक लगी है तेड़ी भूख कम औती है एक दो लड़ू से तरह काम चलता है नहीं है मेरे पास में, अशुक सुंदरी के पास पोच गए, जी जी लड़ू, जी जी के है ही नहीं, रखे थे तो उंद्रा खा गया चुआ, लड़ू ही नहीं लचा, ओ, अब संकर जी की लीला बड़ी अफ्रम पार है, शिव जी नहीं बड़ी वारी कृपा करी, गणेजी क भूक लगी, और जब भूक लगती है, तो चाहे सास हो है, चाहे बहु हो, चाहे तुम रोज पीजा खाओ, चाहे बगर खाओ, चाहे चाउमिन खाओ, जब भूक लगती है, तो बासी रोटी भी निप्टा जाते हो, भूक लगने पर है, भूक लगी, तो बासी रोटी, कर रहे हैं मेरा गणैस आएगा दो लड़्डू उसका आधा पानी उसका आधा लड़्डू मेरा और आधा पानी मेरा बस गणैजी को यादा गिया इतनी रात्री को मंदिर भी बंद पड़े कौन भोग लगाएगा क्या करो एक ही वेखी है जो आधी रात को भी मुझे बुल रही है आती रात को आज कोई पूछ रहा था गुरु जी कल गड़े जी बिठाने का समय क्या है तो उनके बिठाने का समय क्या है हम से पूछ रहे थे हम तो संकर जी के भगा सीव जी की उपासना अब हम क्या समय बता है तो हमने उनसे कर दिया जब गड़े जी फिरी हो तो उन्होंने पूछा गड़े जी फिरी कवरे थे है तो हमने का अब ये तुमारे उपर हमको तुम आलूम भी नी हम तो अपाइमेंट लिये भी नहीं उनसे तो तुमें ज़्यादा इस मनो तो किन दो कि आप संकर जी की कता करते हैं आप को नहीं मनूम की गड़े जी का फिरी रेते हैं हमने का गड़े जी फिरी रेने का के वले गोबरी को जलाकर उसमें गूगल छोड़ी जाए और गूगल छोड़ने के बाद गड़े जी का नाम दुरूम बन कह दिया जाए तो गड़े जी को तुमारे घर की पूजा सुईकार करना पड़ती है बस वो समय हम जाने हम तो बस उतना जानते हैं कि श्युमा पुराणा में लिखा और मुदगल पुराणा में लिखा गड़े जी का एक नाम होता है दुरूम बन क्या नाम है दुरूम बन गड़े जी का एक नाम होता है जब हम धूप जलाकर और धूप लगाने के बाद में गणेजी की सबसे पहली आरती करने के पहले अगर हम सबसे पहली आरती गणेजी की कर रहे हो अपने घर में स्थापना कर रहे हो बिठा रहे हो और तुम चाहते हो कि गणेजी मेरे घर में आके मेरी पूजा को सिकार करें और जो मागू मेरा गणेश मुझे दे दस दिन के अंदर तो पहला नाम लेकर पुकाल लेना धुरूमबर्ण बिनायत बेटो बस काम हो गया वो फिर होकर आता है वो बेटता है अलमस्तताम बेटता है अब वो हमसे पूछे समय क्या है हमने का दिखो अमने को तुमा लूम है असे इतना जरून जानते हैं कि शिव महापुरान की कथा करती है शिवतत्व करदा है एक बर्ब्रह्माजी ने भगवन विश्णू से पूछ लिया था ब्रह्माजी ने भगवन नरहियन से पूछा भगवन विश्णू से पूछा कि इस ब्रह्मान्ड में जितना आदर किसी का नहीं होता है उतना आदर महादेव का होता है और महादेव तो स्वया मोन रेकर रहते हैं समाधी में तप साधना में डूबे रहते हैं इसके बाद भी लोग उनका इतना आदर क्यों करते हैं इतना सम्मान क्यों करते हैं ब्रम्मा जी करते हैं, हम इतना देते हैं, भगवान नरायन इतना देते हैं, इंद्र इतना देते हैं, वो इतना देते हैं, शंकर भगवान कुछ नहीं देते हैं, शिवजी तो केवल समय समय पर प्रदान करते हैं, इसके बाद भी उनका इतना अधर क्यों हैं? जो शंकर जी की शुव पुरान करती है वही हमां आप से भी कहना चाहेंगे और वही इस पूरे देश राष्ट के हर एक नेता से कहना चाहेंगे फिरी में अनाज दो मत दो फिरी में कपड़ा दो मत दो फिरी में आप समान दो मत दो पर राष्ट में दो चीजे फिरी होना चाहिए जो मेरे महदेव ने दी है एक दवाई दूसरी पड़ाई ये फिरी होना चाहिए खाना फिरी दोगे की नहीं दोगे उससे मतलब नहीं है कपड़ा फिरी दोगे की नहीं दोगे मतलब नहीं है जितने राष्ट के राजनेता है और ये शब्द पूने की इस धरा से केंदर तक पहुचना चाहिए कि खाना फिरी मिले चाहिना मिले कपड़ा फिरी मिले चाहे नहीं मिले पर दवाई और पढ़ाई ये दो फिरी होना चाहिए कई लोग तड़प तड़पकन मर जाते हैं और उनको अच्छा होस्पिटिल और उनको अच्छी दवा नहीं मिल पाती है गरीब ड़ा तड़पता रहता है कई लोग पढ़ने की आस लेकर बड़े बड़े शेहर में जाते हैं पर अच्छा कॉलेज अच्छा स्कूल नहीं मिल पाता क्योंकि पैसा नहीं होता तो राष्ट के राजनेताओं को चाहिए अन दो चाहे मत दो तुम कपड़ा दो चाहे मत दो फिरी में पर दो चीज़े फिरी दीजिए एक दवाई फिरी दीजिए और एक पड़ाई फिरी दीजिए जो मेरे शंकर जी ने सब को दिये शिव जी ने दो चीजे फिरी दी एक गणे जी से कहा तो बुद्धी दे फिरी और एक संकर भगवान ने ओशा दी दी इसलिए इसको महामर्तिंजे कहते हैं वो फिरी दी निशुल्क होना चाहिए दवाई और पड़ाई मेरा निवेदन है इस किलीप को काट कर पूने की धरा से केंदर की धरा तक जाना चाहिए जिससे दवाई और पड़ाई फिरी हो सके गरीब से गरीब आदमी के लिए छोटे से छोटे आदमी के लिए दवाई भी फिरी और पड़ाई भी फिरी लोग तड़कते रहते हैं पैसे वाला व्यक्ति इलाज करवा लेता है, ठीक हो जाता है, गरीबड़ा प्राण थ्याग देता है, पैसे वाले व्यक्ति के बच्चे अच्छे कॉलेज में पहुच जाते हैं, गरीबड़े के लिए कॉलेज नहीं मिल पाता, इसकूल नहीं मिल पाता, पैसा नहीं है, उसक कर जी जैसी बुद्धी रखना शिव जी ने मोदक रोग दिया पारवती को इसारा करा मत देखाने को इसको लड़ू मत देना गणे जी को याद आया जाना है पहुच गए आज सूंड रखकर भी गए है और पूरा स्वरूप रखकर गए और मेरे गणे जी महराज सिद्धी विनायक बनकर लड़की के सामने पहुच गए पहुचने के बाद उससे लड़ू मांगा लड़की ने दो लड़ू दे दिया आज मेरा गणे शाया है ले लड़ू खा गणे जी ने कहा दो लड़ू में काम नी चलेगा चार देना पड़े चार देना पड़े लड़की ने का नहीं मेरी माने का था दो गणे इसको देना दो तू खाना आदा पानी तू पीना आदा पानी में प्यूंगा गणे जी तुरांत उसको बातों में गुमाने लगे और गुमाने लगे तो दो लड़ू गणे जी को मिल तो गये पर दो लड़की बड़ी चतूर थी उसने नहीं दिये नहीं रखे अब गणेश जी महराज ने उसके जो दो लड़ू खाए उस लड़ू से गणेश जी ने जवाधा पानी पिया एसा पेट बरा गया गणेश जी ने उसी समय उस लड़की से कहा तुझे क्या बंगला मांगू दोलत मांगू कि गणेश जी कोई मांग लूँ लड़की विचार कर रही है विचार करते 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 ब्रह्म मोरत हो गया जुझे क्या तू मांगेगी नहीं तो गणेज जी ने जब कहा तू मांगेगी नहीं तो लड़की कहती है मैं विचार तो करूँ ना पहले मांगोंगी क्या पहले विचार तो करूँ इतनी देर में गणेज जी ने कह दिया तू मेरे सामने बेट कर विचार कर रही है जो तूने विचार कर जो जो तेरे मन में आया सब तुझे प्रदान किया सब इसको करते हैं सिद्धी विनायक बहुत होड़ लगती है सब बहुत होड़ लगती है आज गणे जी के मंदिर में सवा कुंटल लड्डू का भोग लगेगा किते कुंटल जम के भोलो जड़ा सवा कुंटल मोदक का भोग आज गणे जी के मंदिर में सवा कुंटल लड्डू का भोग माईक पे चिलाया जाता है सवा कुंटल लड्डू का भोग लगेगा गणे जी को भोग लगेगा सवा कुंटल लड्डू का महां से जित्ते लोग निकल रहे हैं गरीब ड़े के बच्चे भी निकल रहे हैं वो गरीब के बच्चे सोच कर वेटे हैं रात को नो वजे बटेंगे उसके मुँ में राल आ रही है वो तैयारी करकर वेटा है गणेजी कर रहे हैं तुमने बोल कर उसको तड़फन दे दी और बाद में मुझे भोग लगाओ तो ये लड़ू में सुिकार कैसे करूँ इसको पाओं कैसे में सवा कुंटल लड़ू का भोग लगाना है तुम्हें चिला कर बोलने की जरुवत नहीं है सवा कुंटल लड्डू का भोग लगाना है तुम्हें बोलने की जरुवत नहीं तुम्हा आओ सवा कुंटल लड्डू का भोग लगा और बाटो सबको मना नहीं पर चिला चिला के सुबह से कान भर दिया सुबे से चिला रहा है आज सवा कुंटल खिचडी का भोग लगेगा आज सवा कुंटल लड्डू का भोग लगेगा आज भगवान को भोग लगेगा जित्ते लोग जा रहे हैं साम गरीवड़ा अमीड रहा अमीड को कोई परक ने पर गरीवड़ा मध्यंबर की व्यक्ति को उसके घर के बच्चें को लगता, साम को जल्दी से आरती हो जाएगी न, मेरे को लड़ू मिलेंगे, मेरे को लड़ू मिलेंगे, मेरे को लड़ू मिलेंगे, घर में जो मा होती है न, दिवाली पर गुजिया पपडिया बनाती है, मठरी बनाती है, चकली बनाती है, अनरसे ब बनाती है तो छोटे छोटे बच्चे होते हैं वो कहते हैं मां दे दे ना मां कहती नहीं अभी दिवाली की पूजन होगी तब दोंगी अभी नहीं अभी पूजन हो जाएगी तब दोंगी मा देना अभी पूजन हो जाएगी जब दूँगी घर का बच्चा बिलकता रहता है रोता है तब मा दो गुजिये मठरी थोड़ा अलग रख देती है और उसमें से निकाल कर अपने बच्चे को दे देती है मा सोचती है पूजन होती रहीगी पर बच्चा बूखा है ले मेरे गणेश जी के सामदे चिल्ला चिल्ला करके सवा कुंटल लट्दू का भोग लगेगा सवा कुंटल खिचडी का भोग लगेगा सवा कुंटल ये लगेगा बच्चों का हरदाय मेरा गणेश किसी को देख नहीं सकता, बिलखता हुआ, क्योंकि वो बुद्धी का देवता है, वो एसा लड़ू, वो कहता है, दिल से दो मुझे, दिखावे से मत दो मुझे, यहाँ, इस पावन पंडाल में, पूने की इस धरा पर, कई लोग रातरी में आकर भोजन बाट रहे हैं, कई लोग बिस्कुट बाट रहे हैं, कई लोग पानी की बाटल बाट रहे हैं, कई कोल्ड रिंग बाट रहे हैं, कोई बिस्कुट बाट रहे हैं, कोई कुछ बाट रह या कोई हलुआ बना कर लिया या या पूरे पंडाल में परती दिन चाहे कथा के समय चाहे रातरी के समय लोग आकर खिला रहे हैं वो एक बार भी एलाउंसमेंट नहीं करवाते कि हमने ये बाटा इसे लिए भोले ना तीन महीने में चार गुना दे देता है वो दे कर जाते हैं चार गुना मेरे भोले ना दे देता है दस रुपे की पानी की बोटल अगर पिलाई है तो लिख कर रखना कि वो दस रुपे का तुमको तीन महने के अंदर चोगना करकर दिया कि नहीं दिया लिखना जरूर और सी और में पत्तर भेजना जरूर क्योंकि हम तो इन पत्तरों से जान जाते हैं कि पत्तर में है क्या उससे पेचान हो जाती है कि तुमने क्या लिखा है क्या देता है वो तुमें बाद में मालूम पड़ेगा कथा तो हो जाएगी आज कथा कर तीसरा दिन चोथा दिन आज कथा कर चोथा दिन हो जाएगा कल पांचवा चटा और सात्वा तीन दिन बाद हम भी चले जाएंगे दूसरी जगा कथा प्रारम हो जाएगी तो यह सब चलता रहता पर उसने तिया क्या तुमको यह तुम्हें मालूम पड़ा गणे जी ने का ला दो लड़ू दो लड़ू लेकर गणे जी ने पाहा पाया और इतने में गणे जी ने कह दिया मांग ले वो सोचती रही में क्या मांगो गणे जी करते हैं तुने जो जो सोचा सब तेरा अ सब तेरा जो तूने मंगा है सब तेरा लड़की चतूर थी ऊसने कहा ह Dru pac करने जी बोले मालूम है मेरे को क्या तुम्हें है और क्या दूमें तुमको दिल के सिवाए तुमको हमारी उमर लग जाए लड़की ने कहा सब मिले ना मिले बस एक काम करो हे गणेजी तुम इसी जगहा पर बिराजमान हो जाओ सिध्ध टेक रिख सिध्ध सुन्दर सिध्धि विनायक के रूप में मेरे गणेजी महराज बिराजमान का गणेजी बिराजमान सुन बेटी तुने मुझे यहाँ पर बिराजमान कराए संसार का जो मनुष्य इस सिध्ध टेकरी पर आएगा और सिध्धि विनायक का दर्शन करेगा केवल गाउं में प्रवेश करते से उसके मन में भी जो चलेगा तेरे को बचन देता हूं उसकी जोली उसके मन में आने से ही मैं भर दूँगा कहने की जरुवत में सिध्धता है सिध्धता सबसे पहला नमस का हम लोग नाम लेते हैं जम के बोलते हैं सिध्धि विनायक बगवान की ही ही हैं हम घर में कोई काम होता है तो कर सिध्धि विनायक को बलाओ पत्रीका जाए तो सिध्धि विनायक को बलाओ पत्रीका जाए तो सिध्धि विनायक को सिध्धि विनायक का मतलब तक पहली ये पत्रीका का नियम कहा से आया कि शादी में गणे जी को पहली पत्रीका सबसे पहली पत्री का किसको दी जाती है बोलो यह यह नियम कहां से है कहां से नियम आ गया है कि पहली पत्री का श्री गणे जी महराज को दी जाए कोई तुमसे पूछे कि यह नियम कहां से आ गया है कोई आप से पूछे तो उसका उत्तर आपको देना है कि सबसे पहली पत्री का गणे जी के पास क्यों जाती है कारण क्या है पत्री का गणे जी कोई क्यों दी जाती है सबसे पहली उनको बुलाने के लिए अरे बोलो तो जम के गणे जी को पत्री का गणे जी को बुलाने के लिए दी जाती है क्या पूना वाले तुम तो एक दम चुप हो गए रे एक दम चुप हो जाते हो ना तो हमको टेंशन बढ़ जाता है ला कोバイ के लए बहले का दी गणे जी को तो गणे जी को बुलाने केली दी खिया नहीं हिपी रजी की पत्री हा कभी भी गणे जी को बुलाने के लिए पहले पत्री का जो गणेश जी को दी जाती है अष्ट विनायक मुदगल पुरान श्री गणेश पुरान कह रही है श्यू पुरान कह रही है इसकंद पुरान कती है जरा भ्यान से पड़एगा सुनिएगा कुराण के अंतरगत वर्णना आता है एग बार ब्रह्मा जी ने भगवन विष्णु से निविधन किया नारयन मन है कि ब्रह्म लोग में यग्य नहीं हो सकता बेकुंत लोग में यग्य नहीं हो सकता जनकल्यान के लिए देव पितर गंधर किनर आशूर सब के उधार के लिए संसार के मनुष, जीव, जलचर, थलचर, भाईचर, सब के उध्धार के लिए एक यग्य परत्वी पर किया जाए एक यग्य परत्वी पर होना चाहिए यग्य करा जा ब्रह्मा जी ने बगवान नरेंड से का, नरेंड ने इंदर से का, इंदर से का इंदर ने सब दूर सूचना कर दी कि जाओ देवादीद महादेव से प्रातना करो कि मर्तिव लोक में एक यग्य होना है और वो यग्य ब्रह्म लोक में नहीं हो सकता वो यग्य बेकुंठ लोक में नहीं हो सकता वो इंदर लोक में नहीं होगा वो पताले नहीं होगा तला तल रसातल कहीं नहीं केवल मर्ति उलोग में वो यग्य होगा और उस यग्य में नाक, असुर, गंधर्व, देव, पितर्व, ऐसा कोई नहीं रुकना चाहिए, जल्चर, थल्चर, भायुचर, जीव, चराचर, सब उस यग्य में आए, वो यग्य करा जा, करो तैयार यग्य के, अब भगवान तो बगवान, सब के पास में, देवधिद्य महादेव तो नेत्र बनकर बेटे हुए थे, सब उनके पास में जाएं, तो क्या हो? शिव जी से, मापार्वती जी से, श्री गणेश जी माराथ जी से, अपने एड़दाई की बाद, अपनी दिल की बाद, बाबा देव दिद्य महादेव से रशित है। जहां जगा मिले वहां बेट जाओ, कीचड़ हो, पानी हो, तो खड़े खड़े प्राथना करो, पर करो जरो। जहां जगा मिले वहां बेट कर भगवान देव दिद्य महादेव से भाव से रशित है। श्री श्रीवान नमस्तु श्री शिवार नमस्तु श्री शिवार नमस्तु श्री शिवार नमस्तु श्री शिवार नमस्तु शिव कथा कर रहे हैं औघडी कर रहें भगवान शंकर कर रहें कि देवताओं ने एकग्रित होकर समने यग्य करने का विचार के और वो यग्य होना है मरत्यू लोग में परत्वी पर अब यग्य करने का जब विचार आया कि सबकी सब देव अधिदेव महादेव के पास में गए भगवान शंकर से प्रात्थना करें बोले बाबा यग्य करना है नाग असुर गंधर किन्नर देव जल्चर थल्चर वायूचर जितने चराचर जीव हैं तलातल रसातल में रहने हैं आपास को देवताओं असुर हो गंधर हो सबके लिए याग्य और यह जो यग्य है सब करें कर लिए कि सब कर दुद्र ए study करना है कि देव दीदेव महादेव ने का करियो यग्य प्रथवी पर यग्य करने कि मना नहीं नहीं है भूम अंडल पर यग्य करो मना का किस ने मना करा कि यग्य मत करो करिए यग्य तो कर लें पर एक सबसे बड़ी टेंशन का एक विश्य है कि यग्य को करने में सबसे बड़ा एक टेंशन सबसे बड़ी चिंता का एक विश्य है क्या विश्य है सबसे बड़ा चिंता का विश्य यह है कि यग्य चालू हो उस यग्य में सब आएं उसका निमंत्रन कोन देने जाए। अब बहुत साउधानी से सुनना जो लोग करते हैं कि गणेजी को हम वो क्या बोलते हैं पत्री का देकर आते हैं उनको बुलाते हैं शादी में तो वो पत्री का पर विशेज ध्यान दीजेए। कि आपने पत्री का गणेजी को दी है पर गणेजी का कारे क्या है पत्र दिया है। पत्री का देने का निमंत्रन देने का किसको भेजा जाए। तो का भेजने के लिए अब किसको भेजें आब आता हो तो इंद्र का नाम आया कि इंद्र Geo पत्रीका देने जाएंगे तो इंद्र ने कहा पत्रीका देने तो चले जाओंगा पर अशुरो के घर नहीं जाओंगा राक्षा सो कि यहां, देतियों कि यहां, पत्री का देने नहीं जआँगा यहांगा। अरभी तने में गरुन जी को बुलाया कि तुम यह पत्री का पोचा। साथ देवतायों को बुलाकर कहा गया। पर कोई ना कोई का किसी ना किसी से द्वेश था, तो वो पत्री का भेजने में आसमर्थ, पत्री का वो पोचाए जो सब के पास पोचा दे, नाग हो, असुर हो, गंधर हो, देव हो, किन्नर हो, जलचर हो, थलचर हो, वायूचर हो, जीव हो, चराचर हो, सब के पास पत्री का पहुचे और यग्य भी चालू होना है दो दिन बाद तो उसकी पत्री का तुरंत पहुचे अब यह काम किसको दिया जाए तो इतने में तुरंत भगवन ब्रह्मा और भगवन विश्णु ने दोनों ने निर्णे करकर कहा पत्री का देने का कारे श्री गणेजी महराज को अब गणेजी के पास पत्री का देने का काम सोपा गणेजी पोच गए अपनी माता जी के पास पारवती जी के पास जाते से उन्होंने आवाज लगई मा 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 इनकी आवाज सुनकर शड़ानन कार्थी के आगए इनकी आवाज सुनकर असुक सुन्दर ही आगई इनकी आवा सुनकर जया अभिशारा शामरीबारी दवतली और देव पांचो कन्या भी आगए आज गणेजी चिलना क्यों रहा है क्या हो गया ऐसा गणेजी ने आकर आवाई लगा करका मां मुझे पत्री का बाटने का कारिव मिला है मिमंतन देना है यग्य है भूम अंडल पर परत्वी पर इसलिए पत्री का बाटने का काम मुझे मिला मां इत्ती सारी जगा पत्री का देने जाओंगा भूक नहीं लगे इसलिए मोदक बना दे अब पार्वती जी बोली पत्री का का मोदक से संबंध क्या है लड़ू से और मो मोदक इसलिए तुमने देखा हो गणेज जी के हाथ में लड़ू तो धरई रहता है एक मोदक तो उनके हाथ में रहता ही देता है क्योंकि भूक लगेगी तो माता ने कहा कि ठीक है अब पार्वती जी ने मोदक भी दे दिया लड़ू भी दे दिया भोजन करा भी दिया मोदक भी अब हां अधिन फिर अवाई लगा कर meal म्हा गणेजी ने यसे हारा बढ़ा ने पिर प्र पूचा क्या होतेरघ को मा चले तो जाओंगा पर इत्ती सारी जगा जाना है और गणे जी बोले चुवा तो इत्ता सही है अब चुवा चलता धीमा धीमा अब जाओंगा तो जाओंगा कर से इतने में पार्वती जी बोली है काम कर तु मेरा शेर ले जा सिंग ले जा तूंग अब गणे जी शेर लेक प्रक्रेश्ब नयुक्त कर लेकर लौ किन बोलर का जाओं यह कि अधने चखेस्ट को दे भी दूगानागों पताल में तलाथ साहख तल नेृर्सा तलमें असुर ओगह जाओं गंधर ऑगों डेफ्ट आफ यह जाओं डिय dov बोले कि मैं ये पत्रीका का करूं तो करूं क्या इंद्र कहते हैं मैं असुरों क्या नहीं जाओंगा गरुन कह रहा है मैं नागों क्या नहीं जाओंगा बरुन कह रहा है मैं इसकी आना ही जाओंगा अब मैं करूं तो करूं क्या अच्छा एक गणेजी महारा जैसे हैं जिनकी सबसे बनती है सबसे बनती है इत्ता इत्ता सा बच्चा भी तुम कल देखना बाबा मोरिया इत्ता सा बच्चा सबसे बनती है इनकी सबसे ब्रामन हो चत्री हो वैश्च हो कोई भी हो किसी वे जाती का और यहां तक सास्तर करा है किसी भी धर्म का हो वो किसी भी धर्म का हो, तो भी गनेजी से बनती है, किसी भी धर्म का हो, इसलिए सिद्धी विनायक जी के मंदिर में, अश्ट विनायक के मंदिर में सब धर्म का आदमी चले जाता है, सब से बनती हो, अब गनेजी बोले मां मैं कैसे जाओं तो इतने में, असोक सुन्दरी वेटी थी आँखों में बहुत सारा काजल लगा था चोटी थी काजल बहुत सारा आँखों में लगा था और बहुत सुन्दर दो यहां पर पुश्प लगे हुए थे असोक सुन्दरी के और बड़ी सुन्दर मस्तक पर बिंदी थी होटों पर लाली थी आँ या पार्वती जी के गले में बयाँ डाल कर खडी होकर पूछी मा हुआ क्या, ये गने क्यों चिला रहे कि बेटा इसको जाना है पत्री का भाटने के लिए और ये जानी रहा और कह रहा है कि मिले को जाने में समय लग जाएगा जाओं किसके यह जाओं किसके यह लिए तो जाओं कहां पर मैं किसके यह जाओं इतने में असोक सुंदरी ने मैया के कानों में कहा मैया गड़े भाया सिके दो सारी पत्री का एक ही जगा पे रख दो कहां पे तो के संकर जी के चर्णों में रख दो पिता जी के चर्णों में अगर पत्री का पहुच गई तो नाग हों असूर हों गंधर्व हों किन्नर हों राक्षस हों देवता हों सब 33 कोटी दिवी देवता वहीं पर है कथा में कहा था जहां पर कथा में वर्णन करता यह शिवलिंग शिवलिंग का जलाधारी यह पारवती जी असुक सुन्दरी शडाननकार्ती के गनेश शंकर जी के उपर जलाधारी जया अभिशहराज शामलवरी देव दवतली ये सब कन्या जहां से पानी बह कर जाता वहां तेतिस कोटी देवी देव ता सब वहीं पर सब वहीं पर कह दो निवेदन कर दो कि तुम पत्री का शिवजी के सामने कर दो शन कर दो ठीक है निवेदन स्विकार कि जो सिकार किया गणेजी ने पूछा मा पत्री का क्या करूँ निमंतर देने कहा जाओ इतने में तुरंत पार्वती जी ने का पत्री का गणेजी तुम पिता जी के चरणों में शिवजी के चरणों में रख दो इतने में ब्रह्मा जी ने भगवान गणेज जी से पूछा सबको पत्री का दिया है ना सबको निमंत्रण दिया है ना तो गणेज जी बोले ब्रह्मा जी आप चिंता मत करो जो पत्री का मेरे पास में आती है वो पत्री का पेतिस, कोटी, देवी, देवता ही नहीं, चराचल, जर्चर, असूर, संदर्व, गंधर्व, सब को पहुच जाती है, जो पत्री का मेरे पास में आई, मैंने वो शिव जी के चरणों में रख दी, और वो पत्री का सब्दूर पहुच गई, ब्रह्मा जी ने ये किसी की आनी भेजे, कोन आएगा यग्य में, गणेजी ने पत्री का किसी को नहीं दिया, यग्य में कोन आएगा, इतने देर में तो भगवान संकर के नेत्र खुले, यग्य प्रारंब होना था, उसके पहले यग्य शाला के आसपास, देवता, गंधर्व, असूर, किंदर, सब आ गए, और यग्य प्रारंब होना, यग्य प्रारंब होना, हमने एक बात आप लोगों से पहले कही थी, आज फिर कह रहा है, कि पत्री का केवल गणेज जी को बोलाने के लिए, गणेज जी के मंदिर में नहीं दी जाती, पत्री का गणेज जी को इसलिए दी जाती है, कि आप सब को सूचना कर देना और आप करपा करना सब को लेकर पधानना और हमार अकल नहान करना यह पत्री का गणेजी को सब को सब को बुलाया जाता है सब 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 से प्रात्ना करी जाती है सब भगवान श्री गणेज जी महराज विराजीत होते हैं आगे जो वर्णन बड़ा सुंदर भाव व्यक्त किया गया बड़ा सुंदर भाव जब यग्य प्रारम हुआ यग्य का क्रम चालू हुआ देवता सारे सम्मुक में आकर खड़े हो गए श्रीव जी ने पूछ लिया गणेज जी से भगवान बर्मा जी से भगवान विष्णू से इतने सारे सबाएं हैं इनको पत्री का किस ने दी है तो कि पत्री का देने वाला केवल एक गणेश जिनोंने वो पत्री का को उठातर शिव जी के चरणों में रख दिया शिव महा पुरान की कथा कती है जब हम संकर भगवान के शिव लिंग पर जल समर्पित करते हैं शिव पुरान कती है वो जल केवल संकर जी को नहीं मिलता वो 33 कोटी देवी देवताओं को भी प्राप्त हो जाता उसका एक पत्र आया है देखिए मैं सो सुभांगी तुशार धुड़के मैं पीपरी चींचवड काले वड़ी मैं रहती हूँ कहीं बेटी हो तो हाथ हिला सकती है अगर कहीं बेटी हो तो नो तीनो पंडाल में कहीं पर भी हो तो हाथ हिला सकती है मैं सो सुभांगी तुशार गोड़के मैं पीपरी चींचवड काले वाड़ी में रहती हूँ एक लोटे जल और पशुपती व्रत का क्या वखान करूं गुर्देओ मेरा बेटा एक साल का था तब उसके सरीर में सोरैसिस की बिमारी हो गई सरीर में जब सोरैसिस की बिमारी हुई एक साल का मेरा बच्चा वो बिमारी उसके शरीर में आ गई और गुर्देयो City, मेरा बेटा 10 साल का हो गया, पर उसका इलाज करवा करवा कर ठक गए हैं, पर वो बिमारी उसकी गई नहीं, जब 10 साल का बेटा हो गया, बिमारी नहीं गई, और वो बिमारी बढ़ती चली गई, उसके शरीर पर खुजाल चलती, पूरी फुकडी निकलती, शरीर की स्वरैसेस की बिमारी डॉक्टर कहते हैं गुर्देव कि ये मरते दम तक रहती है ये स्वरैसेस की बिमारी समाप्त नहीं होती तब मेरी माने मुझे फोन पर कहा कि सियोर वाला महराज कथा करता है टीवी पर आती है कभी एक बज़े आती है उस कथा को तुम सुनो और टीवी के सामने बेट कर ही बाबा से प्राथना करो गुर्देव मैंने पशुपती व्रत के बारे में सुना शिवजी के मंदिर में पशुपती व्रत किया बाबा से प्राथना करी मेरे बेटे के हाथ में एक लोटा जल दे देती थी शंकर जी को चड़वा देती वही जल लाकर उसके शरीर पर लगा देती थी गुर्धेव बाबा का मैं क्या गुणगान करूं गुर्धेव धीरे धीरे समय बीता आपने ओनलाइन शिव महापुराण का सुन्दर शिवजी का अविशेक करवाया हमने वो अविशेक करा उसकी एक बेलपत्र उठा ली आपका ते हो जो मांगो बाबा सुनता है दस साल मेरे बेटे को हो गए थे गुर्धेव एक बेलपत्र जब उठाई और वो बेलपत्र अभिशेक में से उठा कर मेरे बेटे को मैंने दे दी किया मैं बाबा से यही मांगती हूँ कि तेरी शरीर का रोक ठीक हो जाए और वो बेलपत्र मैं अपने बेटे को अभिशेक होने के बाद में आपने कहा था एक बेलपत्र उठा कर रख लेना पर मैंने वो रखी नहीं अपने बेटे को दे दी खाने को और बेटे को खिला दी बाबा क्या वर्णन करूं जो दस साल से मेरे बेटे की बिमारी नहीं गई वो एक दिन का विशेक करने से बेलपत्र खाने से मेरा बेटा ठीक हो गया मैं बाबा को यहां नमन करने आई हूँ बाबा को परणाम करने हूँ कहीं बेठी है क्या कहीं बेठे हो तो हाथ हिला सकती है अच्छा उधर है क्या केमरा नहीं जा पाएगा दोनोनों हात रिला दो एक बर भेहन जी जह भी वेठी shouldi phosphine नमस्तू ग्व्यम उच्व फंब्नाय करें शिवतत्व हो इसी को तेतिस कोटी देवताओं को समर्पित होता है इसलिए वो जल ओशदी का कारे कर जाता है और हमारा कल्यान कर गया एक पत्रोर आड़ा है बड़ा सुन्दारे बुद्धा मेरा नम वर्षा बाई गुलाब बोर से कई बेटी हो तहा थेला सकती है आप ही है बेटा आया है साथ में बढ़ाई बाबु आपको बहुत बहुत है एक बार बापी सातिला बाबु हाँ ठीक है मेरा नाम वर्षा बाई गुलाब बोर से पता नाड़ा तैसिल पांचोरा जिला जलगाउं से आए हैं हमारा मुबाइल नंबर यह है गुरदेव महादेव का क्या वर्णन करूं? प्रारम करी और बेटे को SSC GD का फार्म भरवाया बेटे का जब SSC GD का फार्म भरवाया तो बेटे का जब एक्जाम के लिए आया तो मैंने अपने बच्चे से कहा सियोर वाला महराज करता है एक बेल पत्री पर शहद लगा कर बीच वाली पत्ती पर शंकर को चड़ा कर ज जीत जाएगा शंकर तेरे साथ होगा वही की वही मेरे बेटे ने करा जो 2016 से पास नहीं ओपा रहा था बाबा की कृपा से से जीडी के एक्जाम पास करकर बी एसेफ में चैन हो गया और मेरा बेटा का बी एसेफ में चैन हुआ और सरकारी नोकरी लगी मेरा बेटा साथ आया एक वार दोना हाथ हिला दो बाबू हर हर महादेव वधाई आपको बहुत बहुत श्री शिवाए नमस्तु ब्राइब 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 रुपे किलो होता है पर वही दूद अपनी कीमत को बनाता है तो अगनी पर तपता है तो घी बनता है घी बनता है तो कीमत बाला हो जाता है आप स्वयम अपनी कीमत बनाओ भले लोग तुम्हें सस्ता समझें पर इतनी मेहनत करो इतने दुनिया में तप जा कीमत वाले वनों कीमत दूद की क्या कीमत अरे सो रूपे के लोगा साथ रूपे के लगाशी रूपे के लोगा पर भूत घीकी कीमत चार्ट सौ 500 चेसो तपने के बाद कीमत आती दुनिया आप शब्द कहे तप रहो, दुनिया ताने दे तप रहो, दुनिया गाली दे तप रहो जब आप उन्नती की सीड़ी पर चड़ें जब आप कोई कारिक करें जब आप कुछ बोलें और उस बोलने पर अगर किसी का रियक्शन नहीं है तुमारे आगे बढ़ने पर लोगों को टेंशन नहीं है तो समझ लो कि तुमने अभी कोई नाम नहीं कमाया तुम्हारे बोलने के बाद लोग सोच में पढ़ जाए और आपस में बात करने लगे तो समझो कि बात में दमेनी तो यूच है तुम आगे बढ़ रहे हो दुनिया को टेंसन, परिवार को टेंसन कैसे कमा लिया, गाड़ी कैसे आ गई, बंगला कैसे आ गया, कहां गई थी, कौन से महाराज के पास गई थी, ना जाने कहां पोच गई, अब उसको चिंता में पढ़ गई कि करती क्या है उसको लग रहा है, कहीं है मुचे न नीचे ना दवा दे, तो लोगों से के ना चालू कर दिया, अरे वो तो सी योर वाले महाराज के चक्कर में पढ़ गई, ना जाना कांके कि टोने टटगा में पढ़ गई यह फुलेरा लगाना टोटका होता है, जिसको टेंसन है, वो उंगली उठाता है, और उसका उठाना जरूरी भी है, अगर वो उंगली नहीं उठाएगा, तो आप कभी जिंदगी ना आगे नहीं बढ़ पाऊगे, बढ़ो! जिसको श्यू महापुरान में टोटका ना जा रहा है, समझ लो, कि अब तो मुन्नतिकी और बढ़ रहे हो, लोगों को तुमारे मंदिर जाने से टेंसन हो गया, आजकल बहुत खुस रहती है, बहुत! जब से ये कथा में से आई, एक पत्राया है, पेंसन करें, नजर उतरवालेना क्या जोड़दार अबाज है, बहुत जोड़दार आज है, बहुत जोड़दार, बहुत शानला, बोल भमका नारा है, सही में, पूने वालो कल्यान तुमारा है, गुरुजी में स्वाती रवी मंगल, अमरावती की रहने वाली हूँ, मेरी किड़नी खराब है, मेरा लीवर खराब है, तेरा सालों से परेशान हूँ, गुरुजी मेरी किड़नी के पास में स्टोन हो गया, जिसके कारण मेरी किड़नी और लीवर दोनों ही बेकार हो गया। लीवर इसलिए बेकार हो गया, मेरे को तीन सालों से लीवर में पीलिया है, और तीन सालों से में पीलिया लीवर के अंदर हो गया, तो मेरा लीवर खराब हो गया। किड़नी के पास स्टोन है, तो वह तकलिप दे रही। सारे डक्तरों का इलाज करवाया, डाइलेसेस भी चल रहा है, सब कुछ हो रहा। पर आराम नहीं मिला। डाक्तर का एक ही कहना है, किड़नी के पास से स्टोन हड़ जाएगा, तो तुमारा लीवर और किड़नी दोनों काम करना प्रारम करतेगा। पर उसको उप्रेशन नहीं कर सकते ऑप्रेशन करेंगे तो लीवर किड़नी दोनों ही का आप्रेशन साथ में करना पड़ेंगे अब करें तो करें क्या किसी ने कहा शंकर भगमान को एक लोटा जल एक बेल्पत्री का प्रयोग करना प्रारम करूँ बस अब एक लोटा जल शिव जी के मंदर में चड़ाते बेलपत्र का प्रयोग करते बेलपत्र केवल दो बार खाई और तीसरी बार मेरा जो इस्टोन था किड़नी के पास में वो अपने आप गिर गया और डॉक्टर में कहा कि तुम्हारा किड़नी और लीवर भी धीरे-धी काम करे वे श्लेंध वैंधही त्रीजिंदर शमय आप्रवती इसकी को कहते शंकर की प्रापती सियों को है हैं जोड़दार ताली वजाएं श्री गणेश जी महराज के प्राधाट के बड़े प्रेम से आनंद के साथ चतुर्थ दिवस की कथा यहां विराम होई है कल पांच्वे दिवस में प्रवेश्च करेंगे हर हर